ये आकाशवाणी है। कोविड 19 विशेष कार्यक्रम के अंतर्गत प्रस्तुत है कोरोना वायरस संक्रमण की वर्तमान स्थिति पर चर्चा, जिसे प्रस्तुत कर रहे हैं आकाशवाणी संवाददाता Siddharth Singh. इस कार्यक्रम में आमंत्रित स्वास्थ्य विशेषज्ञ हैं अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान नई दिल्ली के पूर्व प्रोफेसर और बालको मेडिकल सेंटर रायपुर के medical director doctor Anurag Srivastava.
नमस्कार श्रोताओं, स्वागत है आपका कोरोना जागरूकता श्रृंखला के एक और एपिसोड में। धीरे धीरे देश में कोविड के मामलों में कमी आ रही है, साथ ही स्वस्थ होने की दर में भी लगातार सुधार हो रहा है और ये अब छियानवे प्रतिशत से भी अधिक हो गई है। देश में अब तक 33 करोड़ 28 लाख से अधिक लोगों को वैक्सीन लगाई जा चुकी है। कोविड से संबंधित किसी भी जानकारी के लिए आप राष्ट्रीय हेल्पलाइन नंबर एक शून्य सात पाँच और शून्य एक एक दो तीन नौ सात आठ शून्य चार छह पर संपर्क कर सकते हैं। इसलिए कोरोना और उसकी वैक्सीन को लेकर आपको जागरूक करने और आपके सवालों का जवाब देने के लिए आकाशवाणी पर हम आपके लिए लेकर आते हैं कोरोना जागरूकता पर विशेष कार्यक्रम। आज के इस अंक के साथ मैं हूं Siddharth Singh और श्रोताओं, आज के इस विशेष फोन इन कार्यक्रम में हमारे साथ हैं अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान एम्स नई दिल्ली के डिपार्टमेंट ऑफ सर्जरी के पूर्व प्रमुख professor doctor Anurag Srivastava. Doctor Anurag, नमस्कार, कार्यक्रम में आपका स्वागत है। हेलो डॉक्टर अनुराग। श्रोताओं, आप कोरोना से संबंधित सवाल डॉक्टर अनुराग से हमारे टोल फ्री नंबर एक आठ शून्य शून्य एक एक पाँच सात छह सात और शून्य एक एक दो तीन तीन एक चार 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 पर पूछ सकते हैं। आप हमारे Twitter handle at A I R news पर हैश टैग आस्क ए I R पर अपने सवाल पोस्ट भी कर सकते हैं। और डॉक्टर अनुराग, हेलो हेलो जी डॉक्टर अनुराग, क्या आप हमें सुन पा रहे हैं? डॉक्टर अनुराग, क्या आप हमें सुन पा रहे हैं? जी डॉक्टर अनुराग से हमारा संपर्क किसी तकनीकी कारणों से नहीं हो पा रहा है और बहुत जल्द जैसे ही डॉक्टर अनुराग हमसे जुड़ते हैं हम उनसे इस विषय पर अपनी चर्चा करेंगे, आपके सवालों का जवाब वो देंगे। तब तक आपको ये बता दें कि इस समय जो कोविड वैक्सीनेशन है, अब तक 33 करोड़ 28 लाख से ज्यादा लोगों का कोविड वैक्सीनेशन किया जा चुका है और जो देश में कोविड से ठीक होने वालों का प्रतिशत भी वो अब बेहतर हो रहा है और अब ये छियानवे दशमलव नौ दो प्रतिशत हो गया है। और अगर हम ऐसे लोगों की बात करें जो अब कोविड फ्री हो चुके हैं, वो हैं दो करोड़ चौरानवे लाख से अधिक लोग जिन जो अब इस संक्रमण से उबर चुके हैं।
पिछले 24 घंटों की अगर हम बात करें तो साठ हजार से ज्यादा मरीज स्वस्थ हुए हैं और जो संक्रमण से ठीक होने वालों की जो दर है वो नए मामलों से अधिक रही है। यानी एक अच्छी खबर है कि जो ठीक होने वालों की संख्या है वो संख्या संक्रमित होने वाले लोगों से ज्यादा है। को पिछले 24 घंटों में कोविड के पैंतालीस हजार से ज्यादा नए मामले सामने आए हैं और अब सक्रिय मामले लगभग पांच लाख सैंतीस हजार बचे हैं। ये कुल मामलों का एक दशमलव सात सात प्रतिशत है। और अगर हम साप्ताहिक दर देखें संक्रमण की तो वो भी पांच प्रतिशत से नीचे बनी हुई है और ये इस समय दो दशमलव छह नौ प्रतिशत है। और अगर हम ये देखें कि कोविड जो सैंपल्स की बात अगर हम करें, कोविड की जांच की अगर हम बात करें तो इस इसमें भी लगातार बढ़ोतरी हो रही है, इजाफा हो रहा है और अब तक इकतालीस करोड़ एक लाख नमूनों की जांच की जा चुकी है। तो अगर हम देखें तो जहां पे जांच की बात है, जो टेस्ट, ट्रैक और ट्रीट की बात की जाती है, ट्रिपल टी की बात की जाती है कोविड के केसेस में, तो इस समय ट्रिपल टी पर काम हो रहा है, जहां पे अगर किसी को भी ऐसा लगता है कि उसके अंदर कोविड के किसी भी तरह के लक्षण पाए जाते हैं तो ऐसे में आ, हम ये कह सकते हैं कि उसे तुरंत डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए और अपनी जांच करनी चाहिए। इस बीच दोबारा कोशिश करते हैं डॉक्टर अनुराग से संपर्क करने की। डॉक्टर अनुराग, क्या आप हमें सुन पा रहे हैं? हेलो डॉक्टर अनुराग, क्या आप हमें सुन पा रहे हैं? जी श्रोताओं, डॉक्टर अनुराग से हमारा अभी संपर्क नहीं हो पा रहा है और जैसे ही उनसे संपर्क होता है हम उनसे बात करते हैं। और अगर हम स्वास्थ्य मंत्रालय की ब्रीफिंग की अगर हम बात करें, जो उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, उसमें ये उन्होंने कहा है कि देश में दैनिक जो कोविड संक्रमितों की संख्या में लगातार कमी आ रही है और स्वस्थ होने की जो दर है ये भी बढ़ी है, जैसा कि हमने पहले आपसे बात की। एक दिन में संक्रमितों की सबसे अधिक संख्या दर्ज होने के बाद अब दैनिक नए मरीजों की संख्या में लगभग इक्यानवे प्रतिशत की कमी आई है। और स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया है कि कल केवल सैंतीस हजार पांच सौ छियासठ लोगों में कोविड संक्रमण की पुष्टि हुई है। और अगर हम देखें तो चार मई तक देश में पांच सौ इकतीस ऐसे जिले थे जहां प्रतिदिन सौ से अधिक लोग संक्रमित हो रहे थे। अब ऐसे जिलों की संख्या घटकर एक सौ ग्यारह रह गई है। तो पांच सौ इकतीस जिले जिलों से घटकर ये संख्या एक सौ ग्यारह है। और देश में 10 मई तक संक्रमण के सैंतीस लाख से अधिक रोगियों का इलाज चल रहा था और इसके बाद से वो मरीज जिनका उपचार चल रहा था उनकी संख्या में लगातार कमी आ रही है और ये संख्या अब पचासी प्रतिशत तक कम होकर लगभग पांच लाख बावन हजार रह गई है।
तीन मई को स्वस्थ होने की दर इक्यासी दशमलव आठ प्रतिशत थी और जो कि अभी अगर हम वर्तमान स्थिति की बात करें तो ये छियानवे दशमलव नौ प्रतिशत पर पहुंच गई है, जो कि बहुत अच्छी बात है। और जैसे जैसे जो स्वस्थ होने की दर ये बढ़ेगी, हम उतनी तेजी से कोविड पर काबू पाएंगे। अगर हम देखें तो पूरे देश में पाँच सौ पैंसठ ऐसे जिले हैं या डिस्ट्रिक्ट्स हैं जहां कोविड संक्रमण की जो दर है वो पांच प्रतिशत से भी कम है। अगर कोविड वैक्सीनेशन की हम बात करें तो जैसा कि हमने आपसे साझा किया कि देश में तैंतीस करोड़ जो कोविड के टीके हैं वो लगाए गए हैं और ग्रामीण क्षेत्रों की अगर हम बात करें तो एक मई से चौबीस जून तक नौ करोड़ बहत्तर लाख टीके लगाए गए। ये जो टोटल वैक्सीनेशन है उसका छप्पन प्रतिशत है। वहीं शहरी क्षेत्रों में सात करोड़ अड़सठ लाख लोगों को कोविड रोधी टीके लगाए गए हैं और ये टोटल वैक्सीनेशन का चौवालीस प्रतिशत है। तो श्रोताओं, अगर हम ये देखें कि भारत विश्व में सर्वाधिक संख्या में टीके लगाने के मामले में अगर ये देखा जाए तो पहले स्थान पर है, जो कि एक बहुत ही बड़ी उपलब्धि है। और अमेरिका में अगर हम देखें तो एक सौ तिरानवे दिनों में बत्तीस करोड़ वैक्सीन लगाई गई, जबकि भारत में इतनी ही वैक्सीन मात्र एक सौ तिरसठ दिन में लगाई गई। तो ये अपने आप में बहुत एक बड़ी उपलब्धि है और सरकार की पूरी कोशिश है कि जो वैक्सीनेशन है इसकी जो दर है ये तेज की जाए, ज्यादा से ज्यादा लोगों को वैक्सीन लगाई जाए। और आपको भी यही करना है कि जहां जो भी अगर आप एलिजिबल हैं वैक्सीन लगवाने के लिए तो अपने आसपास की जो भी आपके पास वैक्सीनेशन सेंटर्स हैं, टीकाकरण केंद्र है, वहां पर आप जाएं और वैक्सीनेट कराएं, क्योंकि कोविड की तीसरी लहर को रोकने के लिए जैसा कि हमारे विशेषज्ञ बताते हैं इस कार्यक्रम के माध्यम से कि अगर हम जितनी तेजी से वैक्सीनेशन करेंगे, जितनी जल्दी से टीकाकरण करेंगे, उतनी ही ज्यादा संभावना होगी कोविड की अगली लहर को रोकने की। इसलिए अगर अपने मन में कोई भी दुविधा है, कोई भी शंका है, तो आप उसका निवारण कर सकते हैं। आप अपने पास पास के चिकित्सक से बात कर सकते हैं, आप हमारे कार्यक्रम के माध्यम से सवाल कर सकते हैं। जो हमारे कार्यक्रम में प्रतिदिन विशेषज्ञ आते हैं वो आपकी शंकाओं को दूर कर सकते हैं, लेकिन आपको वैक्सीन जरूर लगाना है।
और जैसा कि हम आपसे कहेंगे कि वैक्सीन लगवाना ही नहीं है, बल्कि दूसरों को भी वैक्सीन लगवाने के लिए प्रेरित करता है। जैसा कि प्रधानमंत्री जी बार बार हमसे और देश की जनता से अनुरोध करते रहे हैं कि अगर एक व्यक्ति अगर दूसरे को कन्विंस करता है, वो व्यक्ति अगले को कन्विंस करता है, तो ऐसे एक चेन बन जाती है। और कहीं ना कहीं जब हम वैक्सीनेशन अगर हम देखें तो अगर आज की डेट में हम वैक्सीनेशन अपना करा के आते हैं तो अपने आसपास के लोगों के लिए हम एक रोल मॉडल बने, हम उनको बताएं कि वैक्सीन लगवाने से किसी भी तरह का कोई भी नुकसान नहीं है, बल्कि इसके फायदे अनेक हैं। या हम यूं कहें कि हमें डरना कोरोना से है, वैक्सीन से डरना नहीं है। और इस बीच डॉक्टर अनुराग हमसे जुड़ गए हैं। डॉक्टर अनुराग नमस्कार। हेलो जी डॉक्टर अनुराग, क्या आप हमें सुन पा रहे हैं? अभी भी किसी तकनीकी कारणवश डॉक्टर अनुराग हमसे जुड़ नहीं पा रहे हैं श्रोताओं। और जैसे ही डॉक्टर अनुराग से हमारा संपर्क होता है हम उनसे चर्चा करेंगे। और बात हम कर रहे थे वैक्सीनेशन यानी टीकाकरण की कि किसी भी तरह की अगर किसी व्यक्ति के अंदर वैक्सीन हेजिटेंसी है तो हमें एक कैटलिस्ट बनना चाहिए उसको ये समझाने में, उसकी शंकाओं को दूर करने में। और हो क्या रहा है कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो वैक्सीन लगवाना चाहते हैं, लगवा भी रहे हैं, लेकिन थोड़ी बहुत अगर शंका रहती है तो उसे आप इस कार्यक्रम के माध्यम से बहुत तमाम तरीके हैं जिससे आप अपनी शंकाओं का समाधान कर सकते हैं। और रोज हमारे पास बहुत सारे कॉलर्स कॉल करते हैं और अपनी जितनी भी जिज्ञासाएं हैं इस कार्यक्रम के माध्यम से हम उसको दूर करने की कोशिश करते हैं। और हम आपको ये बता दें कि भारत की डीसीजीआई ने मॉडर्ना की वैक्सीन को भारत में इमरजेंसी अप्रूवल दे दिया है। देश में इस समय चार वैक्सीन अब हो जाएंगी। स्वदेशी वैक्सीन कोवैक्सीन की हम बात करें या हम मेड इन इंडिया कोविशील्ड की बात करें, और जो तीसरी रूस की वैक्सीन है स्पुतनिक वी के बाद अब ये वो चौथी वैक्सीन है जिसे मंजूरी मिली है। और इस तरह से जब चार वैक्सीन हमारे पास है तो उस केस उस केस में हमारे पास हमेशा ये संभावना ज्यादा है कि ज्यादा से ज्यादा लोगों में जो वैक्सीनेशन है वो होगा और जो रेट ऑफ वैक्सीनेशन है वो भी बढ़ाया जाएगा। डीसीजीआई ने औषधि और प्रसाधन सामग्री कानून 1940 के तहत नई औषधि एवं नैदानिक परीक्षण नियम जो 2019 के प्रावधानों के मुताबिक सिप्ला कंपनी को देश में सीमित आपात उपयोग के लिए इस जो मॉडर्ना का जो कोविड वैक्सीन है उसके उपयोग के लिए अनुमति दी है। तो ये अच्छी बात है। और इसके अलावा देश में और भी ऐसी कंपनीज हैं जो बहुत एडवांस स्टेज में हैं और टीकों का परीक्षण उनका अंतिम चरण में है, एडवांस स्टेजेस में है और बहुत जल्दी हमें कुछ और वैक्सीन भी मिलेंगी, जिससे कि अब हम ये देखें तो और ज्यादा हो जाएंगी। मॉडर्ना को अगर हम वैक्सीन की बात करें तो इसको सात महीने तक शून्य से पंद्रह से पच्चीस डिग्री सेल्सियस पर रखा जाता है, लेकिन तीस दिन तक इसे दो से आठ डिग्री सेल्सियस पर रखा जा सकता है, जैसा कि स्वास्थ्य मंत्रालय ने अपनी ब्रीफिंग में बताया है। और लाभार्थियों को अगर हम देखें तो मॉडर्ना की चार सप्ताह के अंतराल पर दो खुराक दी जाती है, तो 28 दिन के गैप पर जो मॉडर्ना की वैक्सीन है उसे दिया जाता है, जैसे कि हम कोवैक्सीन के केस में करते हैं। तो ये एक ऐसी वैक्सीन है जो अब हमारे पास आग, इसका अप्रूवल हमें इमरजेंसी अप्रूवल मिल गया है। और लेकिन हम यहाँ पर ये भी आपसे अपील करना चाहेंगे, आपसे कहना चाहेंगे कि वैक्सीन, बहुत सारे ऐसे लोग हैं, ऐसा देखा जा रहा है कि वैक्सीन लगवा तो ली है लेकिन ये मानते हैं कि अब हम पूरी तरह से प्रोटेक्टेड हैं, लेकिन ऐसा नहीं करना है। अगर आपने वैक्सीन ले ली है तो ये निश्चित तौर पे है कि ज्यादा संभावना ये है कि अगर आपको कोविड कभी होता भी है तो बहुत ही माइल्ड कोविड होगा, लेकिन आप एक सुपर स्प्रेडर हो सकते हैं। अगर आपने वैक्सीन नहीं लगवा ली है और अगर आपको कोविड हो गया तो हो सकता है कि इससे आपको कोई ज्यादा नुकसान ना हो, लेकिन इसको फैल, फैलाने में, इसको स्प्रेड करने में आप एक बड़ी भूमिका निभाएंगे। तो इसलिए हमें कोविड से बचाव करना है और कोविड को लेकर जो भी कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर है उसे अपनाना होगा। और कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर अपनाने के लिए हमें जो दो गज की दूरी है उसे मेंटेन करना होगा, हमें हमेशा मास्क पहने रहना होगा और अपने हाथों को सैनिटाइज करना होगा। और अगर सैनिटाइजर हमारे पास नहीं है तो हाथ को धोना होगा। और ज्यादातर केसेस में जब हम घर पर हैं, अपने कार्यालय में हैं, वहां पर हमें साबुन से हाथ को, जैसा कि हम बताते हैं हमारे विशेषज्ञ कि किस तरीके से धोना है, आपको अच्छी तरह से हाथ को धोना है। और अगर आपके पास साबुन उपलब्ध नहीं है, हाथ धोने का कोई जरिया नहीं है, तो उस केस में, उस स्थिति में आपको सैनिटाइजर का प्रयोग करना होगा। क्योंकि ये जो बात है, हम जो कोविड अप्रोप्रिएट की बिहेवियर की बात कही जा रही है, क्योंकि अब अब जो जिसे हम कहते हैं कि न्यू नॉर्मल, न्यू नॉर्मल क्या है कि जब हम मास्क लगाते हैं, हम हैंड हाइजीन का ध्यान रखते हैं, हम सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखते हैं। तो जब हम इन सब चीजों के साथ अपना अच्छा खान पान रखते हैं, यही न्यू नॉर्मल है, क्योंकि कोविड से बचने के लिए ना सिर्फ हमें इन सब चीजों को करना होगा, पर हमारी जो शरीर की जो इम्यूनिटी है इसका भी एक बड़ा इम्पोर्टेंट रोल है। इसलिए हमें जो अपने खान पान है, हमारी जो लाइफ स्टाइल है या जीवन शैली है, उसे भी अच्छी रखनी होगी। इस समय बहुत सारे ऐसे लोग जो इस समय घर पे हैं और पोस्ट कोविड सिंड्रोम है उनके अंदर, तो उनके साथ भी यही समस्या आ रही है। तो अगर आपको कोविड हो चुका है, आप और आप ठीक हो चुके हैं, तो आपको अपना विशेष ध्यान रखना होगा, आपको अपना पौष्टिक भोजन करना होगा, जिसमें हम ये कह सकते हैं कि जो विटामिन्स हैं, जो मिनरल्स हैं, इन सबसे भरपूर जो आ, ये कह सकते हैं कि बहुत सारे विशेषज्ञ हमारे कार्यक्रम में ये भी बताते हैं कि आपका जो खाना होना चाहिए वो उसमें हर कलर होने चाहिए, चाहे वो ग्रीन वेजिटेबल्स की हम बात करें, चाहे हम येलो फ्रूट्स की बात करें, या हम जो है अलग जो खाने पीने की चीजें हैं, तो तरह तरह की चीजों का मिश्रण होता है जिसमें हर तरह की पौष्टिक चीजें हमें मिलती रहती हैं। इस समय बहुत सारी जगहों पर अगर हम देखें तो जैसे जैसे कोविड के मामलों में कमी आ रही है, सरकार ने इस समय बहुत जगह अनलॉक कर दिया है। और जैसे जैसे अनलॉक हो रहा है, हम देख रहे हैं कि लोग अपने घरों से बहुत ज्यादा बाहर जा रहे हैं बिना किसी काम के, या पिकनिक पे जाना, पार्टीज करना, इस तरह की एक्टिविटीज, समूह में इकट्ठे होना, इस तरह की जब एक्टिविटीज आपकी ज्यादा होती है तो ऐसे में, क्योंकि कहा यह जाता है कि मामले तो जरूर कम हुए हैं, कोविड का खतरा अभी नहीं टला है, क्योंकि जैसे ही आप समूह में या ग्रुप में इकट्ठे होते हैं, और सबसे बड़ी चीज ये है कि जैसा कि आमतौर पर ऑफिसेज में देखा जाता है, जब हम पार्टी करते हैं तब देखा जाता है, क्योंकि खाते पीते समय हम मास्क हटा देते हैं और ऐसे में जो संक्रमण होने की जो संभावना होती है वो बहुत ज्यादा होती है, इतनी ज्यादा होती है कि दोबारा से फिर से जैसा कि हमने दूसरी लहर में देखा कि वो दिन अगर हम याद करते हैं तो आज भी कहीं ना कहीं एक बहुत ही दुखद दिन थे, क्योंकि किस तरीके से इतनी बड़ी संख्या में, इतनी बड़ी तादाद में कोविड के रोगी सामने आए। लेकिन बहुत सारे लोग कहते हैं कि जब आपदा आती है या मुश्किल वक्त कमांडो सख्त, जब आपदा आती है तो उस समय बहुत सारे लोग ऐसे हो निकल के भी आए जिन्होंने इस आपदा में दूसरों की मदद करी। उन्होंने हमारे जो स्वास्थ्यकर्मी हैं, हमारे जो डॉक्टर्स हैं, हमारे जो सोशल लोग हैं जिन्होंने सोशल सर्विस करी और बिना किसी, क्योंकि जब हम किसी अपने के लिए निकलते हैं वो तो एक बड़ी बात होती ही है, लेकिन जब हम उसके लिए निकलते हैं जिसका नाम नहीं जानते, उसके लिए सैक्रिफाइस करना, उसके लिए अपनी जान जोखिम में डालना, तो इस तरह से हमारे स्वास्थ्य कर्मियों ने ये जो पूरा कोविड का आपने देखा, हम ये जरूर कह सकते हैं कि जहां पे इस तरह की शिफ्ट थी, और अगर हम मास्क की बात करें तो हमें तो सिर्फ मास्क लगाना है, लेकिन हमारे जो पैरामेडिकल स्टाफ हैं या हमारे जो डॉक्टर्स हैं वो एक दिन में अपनी जो कोविड वार्ड्स में ड्यूटी करते हैं और जब भी कार्यक्रम में आते हैं तो वो, वो हमें बताते हैं कि उन्हें बारह-बारह घंटे उन्हें पीपी किट पहनना पड़ता है। और आपको जैसा कि मालूम है कि पीपी किट पहनने के बाद आप उसके बाद आपको अपनी बायोलॉजिकल कॉल्स के लिए भी बहुत मुश्किल होती है। तो ऐसे में जब 12 घंटे तक हमारे स्वास्थ्यकर्मी पीपी किट पहनकर उन लोगों की सेवा कर रहे हैं जिनको वो जानते तक नहीं, तो ऐसे में हम नागरिकों का ये फर्ज है कि हम ऐसी कोशिश करें, हम एटलीस्ट मास्क लगाएं, कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर का पालन करें और अननेसेसरी भीड़ ना लगाएं, लोगों से थोड़ा दूर होकर बात करें। और जैसा कि जिसे कहा जाता है टॉकिंग एटिकेट्स, क्योंकि कहते हैं कि जब हम बोलते हैं तो उस समय हमारे सलाइवा के जरिए उसमें बहुत ज्यादा संक्रमण की संभावना होती है, क्योंकि ऐसे में जब हम बोलते हैं तो उस समय चाहे वो एरियल ट्रांसमिशन हो वायरस का, चाहे वो सरफेस ट्रांसमिशन हो, उसकी संभावना बहुत ज्यादा होती है। तो इसलिए कम से कम ऐसी स्थिति में, ऐसी परिस्थिति में हमें इन चीजों का ध्यान रखें। तो that is called talking etiquettes. क्योंकि अक्सर ऐसा देखा जाता है कि जब हम किसी व्यक्ति से मिलते हैं तो अपनी बात जब कहना चाहते हैं तो जल्दी से मास्क उतार देते हैं और उसके बाद अपनी बात को कहते हैं, क्योंकि मास्क लगाने पर थोड़ा सा जोर लगाकर बोलना होता है। ये एक प्रॉब्लम है और जिसे हम सब भी समझते हैं इस प्रॉब्लम को कि मास्क लगाकर बोलने में थोड़ी सी समस्या आ सकती है, लेकिन अगर ये समस्या किसी की जान की कीमत से बड़ी नहीं हो सकती, आप समझ रहे हैं। तो इसलिए जब आपको ये समझ आ जाती है कि आप मास्क लगाकर न सिर्फ खुद को सुरक्षित कर रहे हैं बल्कि अपनी पूरी सोसाइटी को सुरक्षित कर रहे हैं, इससे बड़ी देश सेवा कोई नहीं होती। और एक बात मैं आपसे और साझा करना चाहता हूं कि मास्क को लेकर कभी भी आप उसकी निंदा ना करें, क्योंकि क्या होता है कि जब हम मास्क लगाते हैं और बार बार मास्क की आलोचना करते हैं कि इससे बड़ी परेशानी हो रही है, बहुत गर्मी लग रही है, बहुत सांस घुट रही है, तो होता ये होता है उस समय आपको मास्क को अगर आप अपना दोस्त समझेंगे तो निश्चित तौर पर आपको इसमें सावधानी होगी। और इस बीच डॉक्टर अनुराग हमसे जुड़ गए हैं कार्यक्रम में। Dr Anurag, hello.
हेलो डॉक्टर अनुराग, अभी किसी तकनीकी वजह से श्रोताओं हम आपसे क्षमा चाहते हैं कि आज जो हमारे एक्सपर्ट हैं आज के डॉक्टर अनुराग, वो हमसे जुड़ नहीं पा रहे हैं किसी तकनीकी कारणों वश। लेकिन फिलहाल हमारी आपकी बातचीत जारी है और हम बात ये कह रहे थे कि मास्क को आपको अपना दोस्त बनाना है, मास्क की निंदा नहीं करनी है। क्योंकि कभी भी आप देखिए कि जो आपका बॉडीगार्ड होता है वो आपकी सुरक्षा के लिए होता है। जिस तरह से एक बॉडीगार्ड आपकी सुरक्षा करता है, इसी तरह से मास्क आपकी सुरक्षा करता है। और मास्क आपकी सुरक्षा करता है तो आपको उसकी आलोचना क्यों करनी है? और जब देखेंगे, जब आप इसको अपने दोस्त बना के रखेंगे ना, तो आप देखेंगे कि आपको इस मास्क से कभी असुविधा नहीं होगी। कभी आपको ये फील ही नहीं आएगी कि इस मास्क को लगाने पर आपका दम घुट रहा है, आपको सांस लेने में तकलीफ हो रही है, या किसी आ, ऐसी चीज को आपने मुंह पे लगा रखा है जो आपका जो नॉर्मल नहीं है। तो इस तरह से करने से आप निश्चित तौर पर कंफर्टेबल हो पाएंगे। आपको लगेगा कि हाँ, अब मास्क लगाने से धीरे धीरे मुझे किसी भी तरह की कोई समस्या समझ में नहीं आ रही है। और आपको ये बता दें कि इस समय देश में कोविड को लेकर आपके मन में कोई भी सवाल है, आप कोई भी जानकारी चाहते हैं, किसी एक्सपर्ट को जानते जानना चाह, से बात करना चाहते हैं, तो आपके लिए एक राष्ट्रीय हेल्पलाइन नंबर काम कर रही है। इसका नंबर है एक शून्य सात पाँच। ये बड़ा इंपॉर्टेंट नंबर है, इसको आप नोट कर लीजिए। और इसके साथ ही एक दूसरा नंबर भी है शून्य एक एक दो तीन नौ सात आठ शून्य चार छह। इस नंबर पर भी आप संपर्क कर सकते हैं। ये दो नंबर हैं जिनसे आप किसी भी समय आप हेल्थ एक्सपर्ट से बात कर सकते हैं। कोरोना से जुड़ी किसी भी जानकारी के लिए आप उनसे संपर्क कर सकते हैं, क्योंकि कई बार क्या होता है कि जानकारी के अभाव में हम गलतियां करते हैं, समय पर किसी का इलाज नहीं कराते, टेस्ट नहीं कराते, जिसकी वजह से आगे जाकर इन चीजों के गंभीर परिणाम भुगतने पड़ते हैं। तो इसलिए हम आपसे यही कहेंगे कि जब भी आपको कुछ ऐसा लगता है कि आपको किसी भी तरह की कोई परेशानी हो रही है, कोई जानकारी चाहिए, किसी तरह की मन में भ्रांति आ रही है, तो उस केस में आप एक शून्य सात पाँच नंबर है और दूसरा नंबर है शून्य एक एक दो तीन नौ सात आठ शून्य चार छह, जिस पर आप संपर्क कर सकते हैं। और बात जब मास्क की चल रही है तो आपको ये भी बता दें कि मास्क को लेकर भी अलग अलग वैज्ञानिक अलग अलग रिसर्च कर रहे हैं और इस समय डबल मास्क की बहुत बात चल रही है, क्योंकि जिस तरह से अब नए वायरस की बात किया जा रहा है, डेल्टा प्लस की बात हो रही है, तो कहा यह जा रहा है कि डेल्टा प्लस जो है उसका संक्रमण बहुत तेजी से होता है।
और ये डेल्टा वायरस से ज्यादा खतरनाक है। तो ऐसे में अगर हम डबल मास्क का प्रयोग करते हैं, दोहरे मास्क का प्रयोग करते हैं, क्योंकि ऐसे में अगर आप डबल मास्क लगाते हैं तो संक्रमण के जो चांसेस हैं वो बहुत कम होते हैं। कई बार हम लोग देखते हैं अपने आसपास के लोग मास्क तो लगाते हैं लेकिन सही तरीके से नहीं लगाते। मास्क उनका चिन पे रहता है, उनकी नाक और मुंह खुले रहते हैं और वो सिर्फ इस डर से लगाते हैं, और जब कोई उन्हें टोकता है तो वो ये कहते हैं कि मास्क तो है हमारे पास। तो सवाल ये है कि मास्क आपके पास है, लेकिन अगर आपने लगाया नहीं है तो फिर बात कुछ बनती नहीं है, क्योंकि कहीं ना कहीं आप एक सुपर स्प्रेडर के रूप में सामने आते हैं। तो इसलिए आपको इस मास्क को हमेशा लगाए रहना है। और एक बहुत अच्छी सी जानकारी आपसे साझा करते हैं कि सरकार ने रोको और टोको, मध्य प्रदेश सरकार ने एक योजना शुरू की थी जिसमें लोगों को जागरूक करने के लिए हर वो व्यक्ति, लोगों से अपील की गई है, अगर आपके सामने कोई भी व्यक्ति ऐसा आता है जिसने मास्क नहीं लगाया है तो उसको रोको और उसको ठोको। तो ये जो ऐसी चीज थी, एक ऐसा कैंपेन था जो बड़ा पॉपुलर हुआ, जिसकी वजह से लोगों ने एक दूसरे को मास्क के लगाने के लिए प्रेरित किया और और फिर ये ऐसी एक मुहिम चली जिस मुहिम के अंतर्गत काफी सारा लोगों ने वो किया है। और हम ये कह सकते हैं कि अगर आप इस तरह की चीजें करेंगे, कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर का अगर आप पालन करेंगे तो आप देखेंगे कि आपको कोविड के चांसेस बहुत कम होंगे। और ना सिर्फ यही बल्कि आगे आने वाले समय के लिए जैसा कि कहा जा रहा है कि अब इवन अपने बच्चों को भी आप एजुकेट कर सकते हैं। और सबसे बड़ी चीज़ ये है कि कोविड ने हमें वर्क फ्रॉम होम या लॉकडाउन ने हमें ये सिखाया है कि जो हम अपनी फैमिलीज के साथ संगठित होकर एक दूसरे से जुड़कर, क्योंकि अगर हम देखें तो कुछ चीज़ें इस कोविड काल में हम मिस करते हैं। जैसे अगर हम बुजुर्गों की बात करें तो बहुत सारे बुजुर्ग हमारे घर में, हमारे आसपास, हमारे रिश्तेदारों में ऐसे हैं जो पहले रोज सुबह वॉक के लिए जाते थे, आपको जॉगिंग पार्क से हंसने की आवाजें आती थी, लेकिन अभी वो आवाजें खामोश हैं, वहां कोई नहीं जाता, क्योंकि because of Covid लोगों के अंदर एक डर है। तो हमें क्या करना होगा, कुछ नहीं करना है, बल्कि अपने जो बुजुर्ग हैं उनसे हमको सोशली कनेक्ट रखना है। हम उनको बीच बीच में फोन कर लें, उनका हाल ले लें और उनको मोटिवेट करें कि ये समय ऐसा है, क्योंकि जब आप किसी बुजुर्ग को फोन करते हैं, उनका हाल चाल लेते हैं, उनसे उनकी खैरियत पूछते हैं, तो निश्चित तौर पर कहीं ना कहीं उनको ये भी लगता है कि मुझे कोई पूछने वाला है और उनका हौसला बढ़ जाता है। क्योंकि आप सोचिए कि और लोग तो जाते हैं, लेकिन हमारे बुजुर्ग बहुत दिनों से घर से बाहर नहीं निकले हैं और ऐसे में जबकि वो घर से बाहर नहीं निकले हैं तो आपको उनसे सोशली कनेक्टेड रहना चाहिए। उनको उनकी जो खैरियत है, जो भी काम आपने पोस्टपोन किए हैं कि मैं आज कर लेता हूँ, फोन कल कर लूंगा, बिल्कुल भी देर ना कीजिए और उनको कॉल लगाइए। और और वो लोग जो इस समय कोविड के केस में अगर हम देखें तो एक इस समय एक बहुत सारे लोग अवसाद के भी शिकार हुए। कुछ लोगों को जो है उनको जो स्ट्रेस है वो इतना ज्यादा हो गया कि उन्होंने अपने आप को अलग थलग कर लिया। तो जरूरत है, इससे डरने की जरूरत नहीं है, बल्कि इसका सामना करने की जरूरत है, संगठित होने की जरूरत है और सबके साथ मिलकर चलने की जरूरत है। क्योंकि अगर हम सब साथ हैं तो निश्चित तौर पर कोविड का हम मुकाबला कर सकते हैं, हम इससे जीत सकते हैं और दुनिया की कोई भी ताकत ऐसी नहीं है, कोविड की कोई भी ऐसी लहर नहीं है जो हमें इससे प्रभावित कर सके। तो इसलिए आप कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर का पालन कीजिए, सुरक्षित रहिए, खुशहाल रहिए, स्वस्थ रहिए और मुस्कुराते रहिए और दीजिए मुझे अनुमति। नमस्कार।
COVID19 विशेष कार्यक्रम के अंतर्गत अभी आप सुन रहे थे कोरोना वायरस संक्रमण की वर्तमान स्थिति पर चर्चा, जिसे प्रस्तुत कर रहे थे आकाशवाणी संवाददाता Siddharth Singh. इस कार्यक्रम में आमंत्रित स्वास्थ्य विशेषज्ञ थे अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान नई दिल्ली के पूर्व प्रोफेसर और बालको मेडिकल सेंटर रायपुर के medical director Dr Anurag Shrivastava. ये कार्यक्रम आकाशवाणी के समाचार सेवा प्रभाग द्वारा प्रस्तुत किया गया। इसे आप हमारे mobile app NEWS ON AIR और YouTube channel NEWS ON AIR OFFICIAL पर भी सुन सकते हैं। इस कार्यक्रम के संबंध में अपनी प्रतिक्रिया आप हमें ईमेल कर सकते हैं। पता है A I R N S D talks at Gmail dot com.